वेलकम एवरीवन, इस वीडियो में चक्रवृद्धि ब्याज को बिल्कुल आसान तरीके से निकालना मैं आपको सिखाऊँगा। बिल्कुल साधारण ब्याज की तरह चक्रवृद्धि ब्याज निकालना बिल्कुल आसान तरीके से हम सीखेंगे। इससे पहले इस टॉपिक पर आपको यदि कोई डाउट रह जाता था चक्रवृद्धि ब्याज compound interest पर, तो इस वीडियो को आप अंत तक देखें। इसके बाद आपके सारे डाउट दूर हो जाएँगे। और ये जो सारे प्रश्न नीचे दिए हुए हैं लगभग इन्हीं पैटर्न पर आधारित क्वेश्चन, चाहे आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हों, ssc, bank, state government, ऐसे ही क्वेश्चन लगभग एग्जाम में आपसे पूछे जाते हैं। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। चौदह हज़ार रुपये का पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज दर पर दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा? ऐसे क्वेश्चन को हम बहुत आसानी के साथ बनाएँगे। उससे पहले कुछ परसेंटेज का ट्रिक मैं आपको बता देता हूँ जो सवाल करने में आपको बहुत हेल्प करेगा। जैसे आपको किसी संख्या का एक प्रतिशत निकालना है तो एक प्रतिशत निकालने का बिल्कुल आसान ट्रिक ये है कि जो संख्या दी हुई है उसके पीछे से दो अंक बाद हम दशमलव रख देंगे। तो जब पचहत्तर सौ में पीछे से दो अंक बाद दशमलव रखेंगे तो हमें पचहत्तर मिल जाएगा। इसका मतलब पचहत्तर सौ का एक प्रतिशत कितना है? पचहत्तर है। इसी प्रकार जब हम किसी संख्या का दस प्रतिशत यदि निकालते हैं तो उसमें पीछे से एक अंक बाद दशमलव रख देते हैं। तो जब पचहत्तर सौ में एक अंक बाद पीछे से हम दशमलव रखेंगे तो हमें सात सौ पचास मिल जाएगा। तो यदि आपको कभी भी किसी संख्या का एक प्रतिशत निकालना है या दस प्रतिशत निकालना है तो उसका ये बिल्कुल आसान ट्रिक है। किसी भी संख्या में पीछे से दो अंक बाद जब हम दशमलव रखेंगे तो उसका एक प्रतिशत हमें मिल जाएगा। और यदि उस संख्या का दस प्रतिशत हमें निकालना है तो पीछे से एक अंक बाद दशमलव रखेंगे तो उस संख्या का हमें दस प्रतिशत मिल जाएगा। वापस चलते हैं क्वेश्चन पर। चौदह हजार रुपये का पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज ब्याज दर पर दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा? सबसे पहले चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज में अंतर आप सुन लें। जो अंतर होता है वो होता है कि साधारण ब्याज जो होता है प्रत्येक वर्ष बराबर होता है, लेकिन जो चक्रवृद्धि ब्याज होता है उसमें पूर्व वर्ष का जो ब्याज है उसका भी ब्याज निकालकर हमें अगले वर्ष में जोड़ना होता है। चलिए इस क्वेश्चन के साथ मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर हमारा मूलधन कितना है? चौदह हज़ार, इसको हम लिख लेते हैं। रेट है हमारा पाँच परसेंट और टाइम है टी हमारा दो वर्ष। इसके बाद हमें जो वार्षिक ब्याज दर ही दिया हुआ है वो पाँच प्रतिशत दिया हुआ है, तो हम जो है चौदह हज़ार का एक परसेंट निकालेंगे, पीछे से दो अंक बाद दशमलव रखेंगे तो कितना मिल जाएगा एक सौ चालीस, और पाँच परसेंट है वार्षिक ब्याज दर, तो इसमें हम पाँच का गुणा कर देंगे तो हमें मिल जाएगा चौदह पंचा सत्तर, सात सौ रुपये। सात सौ रुपये क्या हो जाएगा, चौदह हज़ार का ब्याज हो जाएगा। तो यहाँ पर पहला साल लिख लेते हैं हम, इसको आप ध्यान से देखना, ये दूसरा साल। तो जो मूलधन चौदह हज़ार रुपये है उसका ब्याज कितना है, पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज दर पर सात सौ रुपये। तो पहले वर्ष में हमने सात सौ लिख लिया और दूसरे वर्ष में हमने सात सौ लिख लिया, तो ये चौदह हज़ार रुपये का ब्याज हो गया दोनों वर्षों के लिए सात सात सौ रुपये। उसके बाद चक्रवृद्धि ब्याज होता है ब्याज के ऊपर ब्याज, तो जो पिछले वर्ष का ब्याज है सात सौ रुपये, इसका भी हमें ब्याज अगले वर्ष देना होगा। तो अगले वर्ष में सात सौ का पाँच परसेंट और हम निकाल देंगे। तो जब हम एक परसेंट निकाल लेते हैं तो सात सौ का एक परसेंट क्या हो जाएगा, सात रुपये। पीछे से दो अंक बाद हमने दशमलव रख दिया और बार ब्याज दर जो है वो पाँच प्रतिशत है, तो इसमें पाँच से हम गुणा कर देंगे तो हमें पैंतीस मिल जाएगा। तो दूसरे साल में ये पैंतीस रुपये और हम जोड़ देंगे और ये हमारा ब्याज हो गया सात सौ प्लस सात सौ और प्लस पैंतीस, तो सात सौ सात सौ चौदह सौ हो जाएगा और पैंतीस चौदह सौ पैंतीस। यही इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट हो जाएगा। आपको सबसे पहले जो राशि दी होगी, जितने वर्ष के लिए पूछा हुआ है, यहाँ पे दो वर्ष के लिए पूछा हुआ था तो हमने वन और टू लिख लिया और इसके बाद जो ब्याज था राशि का सात सौ रुपये आ रहा था हमारा, तो हमने सात सात सौ दोनों वर्ष में लिख दिया। अब जो चक्रवृद्धि ब्याज होता है, जो पूर्व वर्ष होता है, जैसे पहले वर्ष का तो सात सौ रुपये ब्याज आ गया, इसका हमें इसके ऊपर भी ब्याज देना होगा अगले वर्ष, तो हमने इसका भी पाँच प्रतिशत निकाला और इसमें जोड़ दिया और बाकी जो दोनों वर्ष का ब्याज था उसको हमने जोड़ दिया, तो हमें चौदह सौ पैंतीस रुपये कुल ब्याज मिल गया, चक्रवृद्धि ब्याज दो वर्ष का। आपको समझ में आ गया होगा। यदि अभी भी कोई डाउट है तो इस क्वेश्चन को समझने के लिए आप बैक करके इसको फिर से समझ सकते हैं, निश्चित ही आपको समझ में आ जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अठारह हज़ार रुपये का दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज दर पर तीन वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा? इस क्वेश्चन को सेम उसी तरीके से हम बनाएंगे। उससे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस चैनल पर मैथ और रीजनिंग के ऐसे ही आसान ट्रिक वाले वीडियो अपलोड किए जाएंगे, जिससे आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हों, एग्जाम में आप बहुत ही कम समय में और बहुत ही आसानी से बिना कोई फॉर्मूला रटे आंसर दे सकते हैं। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को। अठारह हज़ार रुपये का दस प्रतिशत वार्षिक दर पर हमें तीन वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज बताना है, तो हम वही करेंगे। सबसे पहले हमें देखना है दर कितना है, दस प्रतिशत लिख लेते हैं। पहले मूलधन है हमारे पास अठारह हज़ार, मूलधन हमें दिया हुआ है अठारह हज़ार रुपये, दर दिया हुआ है हमें दस प्रतिशत, तो टाइम दिया हुआ है तीन वर्ष और हमें चक्रवृद्धि ब्याज बताना है। तो हम तीन कॉलम बना लेते हैं, प्रथम वर्ष, द्वितीय वर्ष और तृतीय वर्ष। अब हमारा जो दर है वो दस प्रतिशत है, तो किसी भी संख्या का हमें दस प्रतिशत निकालना हो तो हम पीछे से एक अंक बाद लो दशमलव रखते हैं। तो अठारह हज़ार में जब आप पीछे से एक अंक बाद दशमलव रखेंगे तो आपको मिल जाएगा अठारह सौ। तो ये अठारह सौ हम लिख लेते हैं, ये तीनों वर्ष में हम लिख लेंगे, क्योंकि ये ब्याज जो साधारण ब्याज है, ये ये सीधा सा साधारण ब्याज है। यदि हम तीनों को जोड़ दें तो हमें उस राशि पर तीन वर्ष का साधारण ब्याज ये मिल चुका है। लेकिन हमें चक्रवृद्धि निकालना है तो पहले वर्ष का ब्याज तो अठारह सौ रुपये हो जाएगा, लेकिन जो अगला वर्ष होगा उसमें पिछले वर्ष का जो ब्याज है उस पर भी ब्याज हमें देना होता है। तो जो अठारह सौ है हमारा, इसका भी हमें दस प्रतिशत जो है ब्याज देना होगा। तो अठारह सौ का दस प्रतिशत निकालने के लिए हम क्या करेंगे, पीछे से एक अंक बाद लो दशमलव रख देंगे, तो ये कितना मिल जाएगा हमें एक सौ अस्सी। ये हमारा दूसरे वर्ष का कंप्लीट ब्याज हो गया। अब तीसरे वर्ष का ब्याज निकालने के लिए हमें जो है इस 180 पर भी ब्याज देना होगा। अब जो 180 ये आया है, ये 180 जो पहले वर्ष का ब्याज है, ये जो हमारा अठारह सौ रुपये पहले वर्ष का ब्याज है, इसके ऊपर ब्याज हमें दोनों वर्ष देना होगा। तो 180 ये हमने दूसरे वर्ष में भी लिख लिया और तीसरे वर्ष में भी लिख लिया। अब ये दूसरे वर्ष का जो 180 ब्याज है, इसका भी ब्याज हमें तीसरे वर्ष देना होगा, तो इसका भी हम 10% निकाल लेते हैं। हम वही करेंगे, पीछे से एक अंक बाद लो दशमलव रख देंगे 180 में, क्योंकि ब्याज दर हमारा 10% दिया हुआ है, इसलिए ये हमें ब्याज मिल जाएगा यहाँ अठारह रुपये। तो अब हम ये जो टोटल ब्याज आया है हमारा, इसको हम जोड़ देते हैं। तो 1800, 1800, 1800 कितना हो जाएगा आपका चौवन सौ, और 180 ये और 180 ये, तो ये हो गया 360 और 18 रुपये ये और, तो यहाँ 8 मिल जाएगा, छः और एक सात और चार और तीन सात और पाँच, तो सत्तावन सौ अठहत्तर रुपये क्या हो जाएगा आपका चक्रवृद्धि ब्याज हो जाएगा तीन वर्ष का। तो सत्तावन सौ अठहत्तर इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। यहाँ पर अठासी की जगह अठहत्तर है, ये गलत प्रिंट हो गया है, तो आप इसको अठहत्तर है ये, तो ऑप्शन नंबर ए आपका राइट हो जाएगा। ये सबसे आसान तरीका है चक्रवृद्धि ब्याज निकालने का। आप सबसे पहले जो दर दिया होगा उस दर पर साधारण ब्याज निकाल लेंगे और जितने वर्ष का पूछा हुआ है उतने कॉलम बना लें, उसमें लिख लें। उसके बाद जो पिछला ब्याज है उसका ब्याज और ऐड कर दें तो आपको टोटल चक्रवृद्धि ब्याज मिल जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज दर से दो वर्ष में साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर अस्सी रुपये है, मूलधन ज्ञात कीजिए। ऐसे क्वेश्चन का एक बिल्कुल सिंपल फॉर्मूला है, वो मैं आपको बताता हूँ। उस फॉर्मूला में आप यदि ये वैल्यू रख देंगे तो तुरंत ही आपको आंसर मिल जाएगा। ये फॉर्मूला है आपका चक्रवृद्धि ब्याज माइनस साधारण ब्याज बराबर मूलधन गुणा आर बटा सौ। आर यहाँ पर क्या है, दर है और टाइम है दो वर्ष। ये फॉर्मूला तभी वैलिड होगा जब दो वर्ष के लिए आपको ऐसा क्वेश्चन दिया जाएगा। तो जो चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर हमें दिया हुआ है अस्सी रुपये दिया है, इसको हम लिख लेते हैं। मूलधन हमें निकालना है, उसको ज्यों का त्यों लिख लेंगे। और दर हमें दिया हुआ है दस और समय दिया हुआ है दो वर्ष, तो ये पावर में आ जाएगा। और बटा सौ ज्यों का त्यों, जो समय दिया हुआ है दो वर्ष, ये दो वर्ष के लिए ही है फॉर्मूला, तो ये ज्यों का त्यों रहेगा, दो ही वर्ष के लिए वैलिड होगा। यहाँ पर दो वर्ष के लिए ही पूछा है तो ही हम ये फॉर्मूला लगाएंगे। इसके बाद इसको सॉल्व कर लेते हैं। इधर हो जाएगा पी ज्यों का त्यों, जब दस का स्क्वायर करेंगे तो सौ मिल जाएगा। इसी तरह जब सौ का स्क्वायर करेंगे तो हमें मिल जाएगा दस हज़ार। इसके बाद यहाँ पे दो जीरो से ये दो जीरो कैंसिल, यहाँ पे कितना बचेगा सौ, यहाँ पे है अस्सी हमारा ज्यों का त्यों, तो अस्सी का जब हम सौ से गुणा करेंगे तो पी हमें कितना मिल जाएगा, आठ हज़ार मिल जाएगा। यही इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। पी फॉर मूलधन या प्रिंसिपल, इंग्लिश में प्रिंसिपल बोलते हैं जो हमारा मूलधन है। तो मूलधन हो गया यहाँ पर, जब सौ बचा है हमारा तो सौ का हम अस्सी में गुणा कर देंगे तिर्यक गुणा, तो आठ हज़ार रुपये जो हमें मूलधन मिल जाएगा। ये सबसे आसान ट्रिक है यदि आपको दर दिया है, समय दिया है और चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर दिया है, आप विद इन टेन ट्वेंटी सेकेंड ऐसे क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते हैं। देखते हैं अगला क्वेश्चन। दो वर्ष के लिए साधारण ब्याज चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर पचास रुपये है, मूलधन पाँच हज़ार हो तो ब्याज दर ज्ञात कीजिए। वही फॉर्मूला जो इससे पहले हमने क्वेश्चन में लगाया हुआ है, उसमें हमें मूलधन जो है निकालना था, इसमें हमें जो है रेट ब्याज दर निकालना है। तो उसी फॉर्मूले में हम मान रख देते हैं। फॉर्मूला क्या होता है, चक्रवृद्धि ब्याज माइनस साधारण ब्याज का अंतर। तो यहाँ पे पचास दिया हुआ है, लिख लेते हैं, बराबर ये पचास है, बराबर में पी होता है तो पी दिया हुआ है यानी मूलधन प्रिंसिपल पाँच हज़ार रुपये, इसको लिख लेते हैं। और उसके बाद क्या होता है हमारा, आर डिवाइड बाय हंड्रेड और इसका स्क्वायर। इसको हम सॉल्व कर लेंगे तो यहाँ मिल जाएगा पाँच हज़ार पहले से ही है और ये हो जाएगा आर स्क्वायर और नीचे हो जाएगा सौ का जब हम स्क्वायर करेंगे तो टेन थाउजेंड, दस हज़ार हो जाएगा। यहाँ पर तीन जीरो से तीन जीरो ये कैंसिल हो जाएंगे, पाँच को जब दस से कैंसिल करेंगे तो दो बार जाएगा और इसके बाद जब दो का गुणा यहाँ पे पचास पहले से ही है तो दो का गुणा पचास से करेंगे तो सौ मिल जाएगा और बराबर में है आर स्क्वायर. तो जब यहाँ से स्क्वायर हटेगा तो यहाँ रूट आ जाएगा, तो आर बराबर सौ का रूट क्या होता है, दस होता है। तो आर का वैल्यू हमें मिल जाएगा कितना, सौ मिल जाए, आर का वैल्यू दस मिल जाएगा। यहाँ से स्क्वायर हटेगा तो यहाँ रूट आ जाएगा, तो रूट सौ का वैल्यू कितना होता है, दस। तो रेट जो हो जाएगा इस क्वेश्चन का, जो हमसे ब्याज दर पूछा हुआ था, दस प्रतिशत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट हो जाएगा। ये सबसे आसान मेथड है जब चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर दिया हो और उसके बाद टाइम दो वर्ष हो, बस आपको इतना याद रखना है। तो ये जो फॉर्मूला है चक्रवृद्धि ब्याज माइनस साधारण ब्याज का अंतर गुणा मूलधन और ब्रैकेट के अंदर आर यानी कि rate upon rate upon hundred का स्क्वायर कर देंगे आप। तो ये क्वेश्चन और ये वीडियो यहाँ पे समाप्त होता है। यदि आप मैथ से रिलेटेड, इससे पहले मैं साधारण ब्याज, साझेदारी, औसत, मिश्रण कई टॉपिक्स पर वीडियो बना चुका हूँ, बिल्कुल ऐसे ही आसान वीडियो। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, वहाँ से जाके आप वो वीडियो देख सकते हैं। और यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।